आप सभी को नमस्कार। Surrogacy Act 2021 जो 2022 से लागू है, इसके कार्यान्वयन से रिलेटेड यानी फंक्शनिंग से रिलेटेड सारे डेटा सेंटर ने सभी स्टेट से मांगे हैं। अब इस वीडियो के माध्यम से हम देखेंगे कि एक्चुअली यह Surrogacy Act क्या है। सरोगेसी का हिंदी होता है किराए का कोख, लेकिन हिंदी में सरोगेसी भी सर्वमान्य है, सरोगेसी ही होता है। सो एक्चुअली Surrogacy Act क्या है, उससे पहले हम लोग देखेंगे कि सरोगेसी क्या है और इस सरोगेसी यानी किराए के कोख के लिए एक बहुत सारी Technology का इस्तेमाल होता है, उसको भी रेगुलेट करने के लिए ART Act होता है, यानी Assistedreproductive Act, यानी सहायक प्रजनन तकनीक कानून। तो ये सारी चीज इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे, क्लियर। उससे पहले चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले न्यूज की क्यों यह वीडियो मैं बना रहा हूं, उससे पहले अगर आप नए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए क्यों चर्चा में है। Union Health Ministry, of course Union Health Ministry सारे स्टेट और यूटी से, यूनियन टेरिटरी से रिपोर्ट मांगे हैं कि कितने कपल या सिंगल या अनमैरिड वुमन, कुछ कैटेगरी में इनको भी अलाउ है सरोगेसी का, ने इस सरोगेसी को अवेल किया, इस सरोगेसी का फायदा उठाया इस Surrogacy Act के तहत, Surrogacy Act 2021, यानी Surrogacy Act के तहत ही ये सारी सरोगेसी रेगुलेट होता है। तो यह सारे स्टेट और यूटी से एक category-wise डाटा सेंटर ने मांगा है, यानी केंद्र सरकार ने मांगा है, क्लियर। अब हम देखते हैं सबसे पहले कि एक्चुअली यह Surrogacy Act क्या है, ध्यान से समझिएगा ना। Surrogacy Act क्या है, एक्ट की, की के जहां तक बात होती है, कोई भी कानून क्या करता है, किसी चीज को रेगुलेट करता है यानी विनियमित करता है। तो यह रेगुलेशन के लिए सरोगेसी क्या है, और सरोगेसी के बाद हम लोग देखेंगे कि यह कैसे अवेल होता है, कैसे लोग इसका फायदा उठाते हैं और यह कैसे काम करता है, क्लियर। लेकिन उससे पहले सरोगेसी जो हमारे इंडिया में सबसे ज्यादा प्रचलित हुआ 1978 के बाद में, यानी सरोगेसी कभी भी होता है तो Assistedreproductive Technology के साथ ही होता है, यानी सहायक प्रजनन तकनीक, इसको भी एक एक्ट के तहत रेगुलेट किया जाता है। इस एक्ट के तहत इंडिया में सबसे पहला जो चाइल्ड है उनका नाम है कानुप्रिया, जिनको प्यार से लोग दुर्गा भी बुलाता है। कलकत्ता में इनका जन्म हुआ 3 अक्टूबर 1978 को। इस पे भी मैं एक वीडियो बनाया हूं, एक बार देख लीजिएगा। जो इंडिया का पहला ये IVF बेबी है, यानी in-vitro-fertilisation. In vitro अगर कहीं भी लिखा रहे ना तो समझ जाइए आउटसाइड बॉडी, यानी बॉडी के बाहर हुआ है। और कहीं भी लिखा रहा है इन वीवो तो समझ जाइए इनसाइड बॉडी। बस यही दो अंतर। in-vitro-fertilisation अगर कोई बोले तो आउटसाइड बॉडी हुआ है, है ना।
In vivo fertilization means inside body हुआ है। तो इनका पहला IVF बेबी है, यानी इनका जन्म एक टेस्ट ट्यूब बेबी की तरह हुआ है, जो क्या है, एक असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्निक है, यानी रिप्रोड्यूस यानी प्रजनन के लिए एक तकनीक का इस्तेमाल करके इनका जन्म हुआ है। उसके बाद से ही ये सारी चीज लाइट में आने लगी और इसको रेगुलेट करने के लिए Surrogacy Act लाना पड़ा गवर्नमेंट को, जिसको Surrogacy Act 2001 बोला जाता है, जो कि 2022 से यह लागू है, जनवरी 2022 से। क्लियर। अब हम देखते हैं कि ये एक्ट क्या है। Surrogacy Act जो है यह सरोगेसी को रेगुलेट करेगा, यानी किराए के को, को धीरे धीरे समझ आएंगे कैसे काम करता है। यह लोकसभा में 15 जुलाई 2019 को, अ, अ, इंट्रोड्यूस किया गया। उसके बाद सेलेक्ट कमेटी को गया, सेलेक्ट कमेटी के बाद में उस रिपोर्ट के अगेन स्टैंडिंग कमेटी से होते हुए 5 फरवरी को आया या है ना, टेबल हुआ स्टैंड कमिटी, स्टैंडिंग कमेटी में। उसके बाद 2021 को विंटर सेशन में पार्लियामेंट यानी लोकसभा राज्यसभा दोनों ने इस बिल को पारित कर दिया। उसके बाद प्रेसिडेंट का साइन हुआ और लास्टली जनवरी 2022 से यह एक्ट लागू है। इसी एक्ट से संबंधित सारी सूचनाओं को सेंटर ने सारे स्टेट से मांगा है। अब सरोगेसी की बात करते हैं। देखिए, सरोगेसी किराए की कोख, सरोगेसी क्या है, एक इसको डिफाइन करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है कि वह वुमेन, वह औरत जो बच्चे को जन्म दे रही है, उसका अपना बच्चा नहीं है, किसी दूसरे कपल का बच्चा है, इंटेंडिंग कपल है, लेकिन जन्म देने के बाद उसका इंटेंशन उसको अपने पास नहीं रखना है, उस कपल को हैंड ओवर कर देना है। आ रहा बात समझ में? यानी अगर कपल है कोई, हस्बैंड वाइफ है और एक तीसरा औरत है, इनके जो इनके कोख का इस्तेमाल किया जाता है, इस इनका स्पर्म, इनका ओवम से लेके इनमें फर्टिलाइज करके और इनके कोख में इम्प्लांट कर दिया जाता है। या जेस्टेशन पीरियड के बाद या जो बच्चे को जन्म देती है और देने के बाद इस बच्चे को हैंड ओवर कर देती है, तो इनको बोला जाता है surrogate mother और इस पूरे प्रोसेस को बोला जाता है सरोगेसी। अब इसको रेगुलेट करने के लिए यह Surrogacy Act है। अब इसके लिए क्या होता है, टेक्निक होगा, इनका स्पर्म निकाला जाएगा, इनका ओवम निकाला जाएगा, इनको IVF की तरह इनको बाहर फर्टिलाइज किया जाएगा, उसके बाद में एम्ब्रायो डेवलप होगा, उसके बाद में इम्प्लांट होगा। इसमें बहुत सारी Technology यूज होती है जिसको बोला जाता है Assistedreproductive Technology, और इसको भी एक एक्ट के तहत रेगुलेट किया जाता है। आ गया समझ में? अब देखिए, यह जो सरोगेसी होता है वह दो तरह का होता है। पहला को बोलते हैं altruistic surrogacy, दूसरे को बोलते हैं commercial surrogacy. Altruistic मीन्स परोपकारी सर, सरोगेसी। और commercial मीन्स क्या होता है? व्यापारिक सरोगेसी, यानी वाणिज्य के लिए सरोगेसी। इसमें क्या होता है, पैसे की बात नहीं होती है, परोपकार, यानी हम आपके बच्चे को जन्म देना चाहते हैं, लाइए हम जन्म दे देंगे। इसमें क्या होता है, किराए पे उसको बताया जाता है कि आप मेरे बच्चे को जन्म दो, मैं इतना मॉनेटरी मनी आपको दूंगा। तो यह अब इंडिया में यह बैन है, हमेशा याद रखिएगा, commercial सरोगेसी इंडिया में फुली तरह बैन है। केवल altruistic पर्पस के लिए यानी परोपकारी पर्पस के लिए यह इंडिया में लागू है। इंडिया में अगर सरोगेसी कोई कर सकता है तो वह altruistic सरोगेसी है। क्लियर। क्योंकि commercial सरोगेसी में बहुत सारा एक्सप्लॉइट होता था, जैसे सेल कर देते थे लोग की, उसके अलावा प्रोस्टिट्यूशन वगैरह को भी कई मूवी भी बनाया, सरोगेसी के लिए उनको लेते थे, बाद में उनको एक्सप्लॉइट किया जाता था, शोषण किया जाता था। क्लियर। उसके बाद में वह अगर बच्चे जन्म ले लेते हैं, जन्म ले लेते हैं बच्चे, उनके बाद भी उनका केयर वर नहीं किया जाता था, इसलिए यह commercial बैन हो गया। अगर altruistic पर्पस के लिए अगर surrogate mother के पेट में बच्चा है, यानी वह बच्चे को पाल रही है, उस स्थिति में एबॉर्शन, गर्भपातन, गर्भपात भी आप नहीं कर सकते हैं जब तक उस surrogate mother की कंसेंट नहीं हो। क्लियर। इसके अलावे कंसेंट नहीं हो या अथॉरिटी या कोई ऐसा कुछ इस तरह का नहीं हो, with the consent and authority उनके होते हैं जो कि डॉक्टर का बोर्ड होते हैं, वह बोर्ड के अलावे इस एक्ट को यानी medical termination of pregnancy act के ध्यान में रखते हुए ही एबॉर्ट कर सकते हैं। क्लियर। अब हम आते हैं इस सारे कंट्री में नहीं है, देखिए commercial सरोगेसी टोटल बैन है, जो रेड वाले हैं ना, जिस तरह हमारे इंडिया में ही बैन है। और दूसरी बात की आ, कुछ में अलाउ है, रेगुलेटेड है, जैसे हमारे यहाँ रेगुलेटेड है, है ना, देखना है हमारे यहाँ रेगुलेटेड है इंडिया में। और commercial तो पूरी तरह बैन है, इसलिए रेड में दिखाया गया। कुछ कंट्री है जो ऑल फॉर्म बैन किए हुए हैं, जैसे कुछ है जो किस किसी तरह का कोई क्लियर लॉ ही नहीं है। अब आते हैं कि कौन सरोगेसी को अवेल कर सकता है। देखिए सबसे पहली बात, सरोगेसी के तहत बच्चे वही कपल प्राप्त कर सकते हैं जिनकी शादी हो गई हो और शादी का पांच साल हो गया हो। उम्र की बात करते हैं तो वाइफ की उम्र 25 से 50 के बीच हो, हस्बैंड की उम्र 26 से 55 के बीच हो। क्लियर। और दूसरी बात कि जो भी चाइल्ड का सरोगेसी से चाइल्ड लेना चाहते हैं उनके पास कोई बायोलॉजिकल कोई चाइल्ड नहीं हो पहले से, कोई एडॉप्टेड चाइल्ड नहीं हो या उससे पहले कोई सरोगेट का चाइल्ड नहीं हो। अगर उनके पास चाइल्ड है इन केस तो वह मेंटल और फिजिकल डिसेबिलिटी है या कोई ऐसे बीमारी से, डिसऑर्डर से वह ग्रसित है जो ठीक होने वाला नहीं है, तो इस कैटेगरी में उनको एग्जेम्प्ट छूट है। यानी क्या क्या है कि उनके पास कोई चाइल्ड नहीं होना चाहिए, लेकिन इसमें छूट है कि अगर उनके पास चाइल्ड है लेकिन मेंटली फिजिकली नहीं फिट है तब भी वह सरोगेट कर सकते हैं। कि इसके लिए उनको क्या हो रहा है, एक अच्छा सर्टिफिकेट लेना पड़ता है कि हाँ हम इनफर्टाइल है, यानी हम बच्चे को पैदा नहीं कर सकते या मेरे पार्टनर नहीं कर सकते, डिस्ट्रिक्ट मेडिकल बोर्ड से लेना पड़ता है, है ना, और तब वह सरोगेट चाइल्ड को ले सकती है, है ना, मजिस्ट्रेट कोर्ट से पास होता है। उसके अलावा जो भी surrogate mother है उनके बच्चे को जन्म के 16 मंथ तक उनको देखभाल करना पड़ता है, नहीं इंश्योरेंस कुछ पैसे जो एक्ट के तहत है देने पड़ते हैं। चूंकि बच्चे को जन्म देने के बाद भी बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन होते हैं महिलाओं में, उनकी देखभाल करने के लिए। क्लियर। अब आते हैं कि कौन सरोगेट हो सकते हैं, यानी कौन महिला बच्चे को पाल सकता है, सरोगेट हो सकता है। तो उसके लिए क्या होता है कि altruistic है, परोपकारी है, तो क्या होगा, आपका क्लोज रिलेटिव ही होगा, बिना पैसा का तो वही करेंगे जो कि क्लोज रिलेटिव हो। दूसरी बात, क्लोज रिलेटिव होना चाहिए पहली बात। दूसरी बात, मैरिड होना चाहिए, उनकी शादी हो जानी चाहिए। तीसरी बात कि उनके पास अपना एक चाइल्ड होना चाहिए और उनका उम्र जो है 25 से 35 के बीच में होना चाहिए। जिंदगी में एक बार ही वह सरोगेट कर सकती है, यानी एक बार ही इस प्रोसेस के तहत बच्चे किसी और का जन्म दे सकती है। क्लियर। इसके अलावा उनको सरोगेट बनने के लिए सबसे पहले मेडिकल और साइकोलॉजिकली फिटनेस का सर्टिफिकेट भी उनको लेना पड़ेगा, तभी वो surrogate mother बन सकते हैं। ये सारी चीज किसमें है? Surrogacy Act 2021 में है। अब आते हैं Assisted Reproductive Technology, यानी जो ये Technology जो यूज होता है सरोगेट यानी किराए के कोख के लिए, तो उसका Assisted Reproductive Technology यानी सहायक प्रजनन तकनीक एक्ट, यह भी वही सितंबर 2020 में इंट्रोड्यूस हुआ, स्टैंडिंग कमेटी के पास गया और Surrogacy Act के साथ ही ये भी पास हो गया और उसके साथ ही ये भी लागू है जनवरी 2020। अब ART क्या है आपको पता ही होगा। ART क्या होता है, वो सारे टेक्निक यूज होते हैं प्रेगनेंसी के लिए, जो कि टेक्निक यूज होते हैं प्रेगनेंसी के लिए, जैसे आपको स्पर्म या एग सेल को बॉडी से बाहर निकालना, उसको इम्ब्रायो में ट्रांसफर करना, उसके बाद में उसको वुमन रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में इम्प्लांट करना, तभी तो surrogate mother पालन करेगी। ये सारे एक टेक्निक के तहत होते हैं, इसको बोलते हैं Assisted Reproductive Technology. जैसे स्पर्म डोनेशन, स्पर्म लेना, in-vitro-fertilisation, बॉडी के बाहर फर्टिलाइज करना जिसमें स्पर्म फर्टिलाइज होता है लैब में। उसमें gestation surrogacy, gestation surrogacy means होता है कि चाइल्ड जो है बायोलॉजिकली सरोगेट से रिलेटेड नहीं है। देखिए, एक तो surrogate mother है, एक मदर और फादर दोनों है, इन दोनों का स्पर्म और ओवम लेके फर्टिलाइज कर दिया गया, IVF से इम्प्लांट कर दिया गया, तो इनके डीएनए से इस बच्चे का कोई लेना देना नहीं है। दूसरा यह होता है कि मान लीजिए केवल फादर का स्पर्म और इनके ओवम से फर्टिलाइज करके इनमें सरोगेट में डाल दिया गया, तो इनका भी तो जीन है, तो जेस्टेशन सरोगेसी इसी को बोलते हैं, gestational surrogacy, यानी चाइल्ड बायोलॉजिकली रिलेटेड नहीं होगा मदर से, मदर मीन्स सरोगेट से। क्लियर।
अब आते हैं, अब यहाँ पे देखिए, पहले जो ये रूल था सरोगेसी एक्ट में, उसमें एक रूल नंबर सेवन लाया गया 2022 में, जिसमें था कि सरोगेसी रेगुलेशन रूल, उसमें ऐसा बोला गया था कि donor gametes यूज नहीं करेंगे। ध्यान से समझिएगा, मान लीजिए कि एक महिला है, एक पुरुष है। अब इस महिला को एक ऐसी बीमारी है कि इनका ओवम भी यूज नहीं हो सकता, इनका स्पर्म यूज हो सकता है। तब surrogate mother में बच्चे को इम्प्लांट करने के लिए अगर हम किसी डोनर से ओवम ले लेते हैं और फादर का स्पर्म है, इसको इन विट्रो हम फर्टिलाइज कर देते हैं और बाद में इनको रिप्रोडक्टिव ट्रैक में इम्प्लांट कर देते हैं, तो क्या होगा, ये जो ओवम हो गया या क्या होगा, डोनर ओवम हो गया, है ना। तो पहले ये अलाउ नहीं था, बैन था, लेकिन बाद में supreme court Arun Muthuvel and union of India case 2023 में इसको अलाउ कर दिया है। क्लियर? सो यही सारी बात है आपको commercial सॉरी सरोगेसी यानी किराए के कोख में। इसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल TiwariGeneralStudy पे आपको मिल जाएगा, वहां से आप ले लीजिएगा। Clear? So this is all about the news या biotechnology के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट न्यूज है, सो इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। सो मेनी कीवर्ड हमने यहाँ पे डिस्कस किया। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.